बोलिवुड अभीनेता सुशान सिंग राजपूत की आत्मत्या के मामले में नया मोड आ गया है। अभीनेता के पिता ने अभीनेतरी रिया चक्रवती और उनके परिवार के खिलाफ एफाई आर दर्च करवाई है। सुशान सिंग राजपूत के मनने से पहले तक रिया चकरवतियों की गल्फ्रेंड थी इसके बाद ही सुशान सिंग राजपूत के पीता केके सिंग ने रिया चकरवतियों पर आतमत्या के लिए उकसानी सहीत और कई गंबीर आरोप लगाये हैं सुशान सिंग राजपूत के पीता ने F.I.R. दर्श करवाने के बाद रिया चकरवती पर आरोप लगाते हुए कहा है कि रिया ने उनके बेटे को ब्लैक मैल किया था सुशान सिंग राजपूत के पीता ने अपने बयान में कहा मेरा बेटा फिल्म लाइन छोड़कर केरल में औरगनिक खेती करना चाहता था उसका दोस्त महेश उसके साथ कुर गई जाने के लिए तैयार था तब रिया ने इस बात का विरोट किया था कि तुम कहीं नहीं जाओगे और अगर मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं मीडिया में तुमारी मेडिकल रिपोर्ट दे दूँगी और सब को बता दूँगी कि तुम पागल हो सुशान्थ सिंग राजपूत के पिता ने अपने बयान में आगे कहा जब रिया ने देखा कि सुशान्थ उसकी बात नहीं मान रहा था और उसका बैंक बैलेंस भी कम हो रहा है तो रिया को लगा कि अब सुशान्थ उसके किसी काम का नहीं है बयान में दावा किया गया है कि 8 जून तक रिया चकरवती सुचान सिंग राजपूत के साथ रहे रही थी इसके बाद वो घर से सारा समा नगदी, जेवरात, लैपटोप, पासवर्ड, क्रेडिट कार्ड और उनके पिन नमबर सुचान के जरूरी दस्तावेज और इलाज के सारे कागज लेकर चली गई शुचान सिंग राजपूत के पिता ने बयान में कहा, आरजून को दीशा जिसे रिया चकरवती ने ही सुचान के पास अईस्ताई तोर पर सेकेटरी रखा हुआ था, उसने आत्मत्या कर ली थी जिसके बाद मीडिया में काफी खबरे चलने लगी और मेरे बेटे को काफी घबराट होने लगी, मेरे बेटे ने रिया से संपर्क करने के भी काफी कोशिश की लेकिन रिया ने मेरे बेटे का नंबर ब्लोक कर दिया था, मेरे बेटे को अंदर ही अंदर बहुत डर लग रह और बेल आइकन दबाएए ताकि हमारी नए खबरे आप तक जल्दी से पहुंचाएं